नमस्कार, techlagao anganwadi में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम Poshan Tracker का एक नया और अपडेट आया है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि Poshan Tracker का जो नया अपडेट है वो लास्ट अपडेट 3 सितंबर 2023 को आया है। क्या क्या है इस अपडेट में, कैसे अपडेट करना है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको दूंगी। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखते रहें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और भी बहनों तक अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दें ताकि वो सारी बहनें भी ये वीडियो को देख सकें और जानकारी ले सकें और अपना Poshan Tracker अपडेट कर सकें। क्योंकि कभी-कभार होता क्या है कि अपडेट नहीं आता है जब तक ना, तो कई सारी प्रॉब्लम Poshan Tracker में होती रहती हैं, जैसे कि माइग्रेशन प्रॉब्लम या फिर Benificiary डेड या रिमूव, कई तरह के ऑप्शन, THR का ऑप्शन उसमें शो नहीं करता है, कई तरह के ऐसे ऑप्शन जो है प्रॉब्लम दिक्कतें आती रहती हैं। तो अपडेट करना ज़रूरी हो जाता है समय-समय के साथ। अपडेट कैसे पता चलता है ये तो मैं आपको बताती हूँ, मेरी वीडियो देखने से ही आपको पता चलता है। तो इसलिए वीडियो को हमेशा देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें। तो चलिए दिखाती हूँ मैं जो अपडेट आया है उसमें क्या-क्या अपडेट है, ठीक है। सबसे पहले THR या HCM, उसमें कुछ अपडेट आया है। 8 प्रकार के अपडेट आए हैं, आप मेरे सामने देख सकते हैं। हमने प्ले स्टोर पर जो है ओपन किया है Poshan Tracker, तो उसमें दिख रहा है। दूसरा है THR या HCM new module in daily tracking. तो डेली ट्रैकिंग में कुछ नया मॉड्यूल आया है, ठीक है, THR और HCM से रिलेटेड। तीसरा है Benificiary dead option removed. Benificiary का डेड ऑप्शन जो होता था उसको रिमूव कर दिया गया है। स्कूल गोइंग, उसमें कुछ ऑप्शन रहता होगा तो उसको आप एडिट नहीं कर सकते हैं, एक बार आपने अगर भर दिया उसमें तो। पांचवा है AWC code reflects in home page and daily tracking. AWC code अब से आपके होम पेज पर दिखेगा और डेली ट्रैकिंग करते समय दिखेगा। पहले आपका कहाँ दिखता था AWC code? जब आप प्रोफाइल पे क्लिक करते थे Poshan Tracker के। अब सिक्स्थ migrate जो है वो है migrate beneficiary replaced with AWC migration in more section. हाँ, मोर सेक्शन पे जब आप जाएंगे तो वहाँ पर migrate Benificiary की जगह AWC migration लिखा हुआ आएगा। सातवां अपडेट है past month removed from the home visit. Home visit जब आप करने जाते थे तो आपके पास 3 ऑप्शन आता था, पास्ट मंथ, करंट मंथ और जो भी आपने नहीं कर पाया, 2-3 ऑप्शन आता था। तो पास्ट मंथ यानी पिछले महीने का जो ऑप्शन है वो भी हटा दिया गया है। तो अपडेट करने के बाद ये भी मैं आपको दिखाऊंगी, आपको ये सारे ऑप्शन जो है नहीं मिलेगा। और आठवां अपडेट जो है हस्बैंड या mother name added in home visit. अब होम विजिट में हस्बैंड या फिर मदर नेम, जब बच्चे का होम विजिट है तो वहाँ पे उसका मदर नेम दिखेगा या फिर तो वर्जन मैं आपको बता देती हूँ 19.0 का है, अपडेटेड ऑन तीन सितंबर, अपडेट साइज़ 5.91 MB। आसानी से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। बिना देरी करते हुए हम तो सबसे पहले तो अपडेट कर लेते हैं इसको और उसके बाद चलते हैं Poshan Tracker पे। देखिए हमारा Poshan Tracker जो है तुरंत अपडेट हो चुका है ऑलमोस्ट। यहाँ पर देखिए ओपन लिखकर आ गया है। आपको यहाँ से ओपन मत करना, यहाँ से ओपन नहीं करना, सबसे पहले बैकग्राउंड से इसको रिमूव कर देना। होम स्क्रीन से जाकर Poshan Tracker को ओपन कर लेना है। कुछ इस प्रकार से जो है AWC daily tracker update करने के बाद आ चुका है। आपको ये नया लग रहा होगा क्योंकि यही अपडेट में है। पहले देखिए दूसरी तरह आता था, ओपन लिख के आता था, यहाँ पर ग्रीन कलर से हो जाता था और फिर नीचे सबमिट, है ना। अब देखिए यहाँ पर AWC स्टेटस आ रहा है और यहाँ पर AWC कोड आ रहा है और यहाँ पर दिनांक आ रहा है। कुछ इस प्रकार से आंगनवाड़ी सेंटर है लिखा हुआ आ रहा है। तो सबसे पहले चले ये तो इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन पर हम क्लिक करेंगे, उसके बाद कंफर्मेशन के लिए ऑप्शन आ जाता है और यहाँ से इसको ओके कर देंगे। इस प्रकार से जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर कुछ अलग ही दिख रहा है। देखिए अटेंडेंस या मॉर्निंग स्नैक्स का एक ऑप्शन है, उसके बाद THR HCM है, pregnant women, lactating women, children children, यहाँ पर ये सारी चीज़ें आ रही हैं। अटेंडेंस मॉर्निंग स्नैक्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अटेंडेंस क्लिक करके आप भर सकते हैं, सारे बच्चों का दिख जाएगा। मॉर्निंग स्नैक्स पर क्लिक करके जो एरो दिख रही है उस पर मॉर्निंग स्नैक्स भर सकते हैं आप। THR HCM भरने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद जिसका भी THR भरना है तो यहाँ डेली ट्रैकिंग में ये सारे ऑप्शन जो है दिख रहे हैं। अब चलिए हम होम पर चलते हैं। यहाँ पर जो है नाम के नीचे अब आपका आंगनवाड़ी कोड दिख रहा है। पहले यहाँ पर आपके anganwadi kendra का नाम दिखता था। सबसे पहले होम विजिट पर चल के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए होम विजिट का ऑप्शन है। यहाँ पर देखिए ड्यू, कंप्लीटेड और मिस्ड, एक पास्ट मंथ का दिखता था, वो ऑप्शन यहाँ से हट चुका है। और अब मोर ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पर यहाँ पर एक migrate migrate Benificiary का ऑप्शन आता था, है ना। तो migrate Benificiary हट चुका है, यहाँ पर AWC माइग्रेशन लिख के आ गया है, आप देख सकते हैं। बाकी ये सारी चीज़ें यहाँ दिख रही हैं। आइडेंटिफाई फादर या गार्जियन आधार, यहाँ पर रजिस्टर Benificiary, यहाँ पर वेरीफाई आधार, यहाँ पर वेरीफाई मोबाइल, यहाँ पर माइग्रेटेड आउट प्रोफाइल्स। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ से तो वैसा ही सारा कुछ दिख रहा है।
जो चेंजेस हुए हैं आपके वो यहाँ पर केंद्र के नाम की जगह ऊपर आप नाम अपने नाम के पास देख सकते हैं। यहाँ पर आंगनवाड़ी कोड दिखने लगा है सामने होम पेज पर। डेली ट्रैकिंग पे जाएंगे तो कुछ इस प्रकार से डेली ट्रैकिंग में आंगनवाड़ी कोड दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पर attendance, morning snacks, T H R H C M का भी ऑप्शन जुड़ गया है और एक्टिविटी का ऑप्शन तो रहता था पहले से। तो इस प्रकार से आप जो है कर सकते हैं। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।